आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है शेफ बरपाल और मैं आपकी सीक्रेट्स अब आप तक पहुंचा रहा हूँ आज मैं बना रहा हूँ खस-खस का हल्वा ये मैंने एक छोटे से लड़के को कानपूर में देखा बनाते हूँ सहज उनका नाम था क्लास नाइन में पढ़ते इतनी जादा रूची खाना बनाने के लिए मूचिये मत तो बनाते हैं खस-खस का हल्वा सबसे पहले घी चार बड़े चम्मच घी ये देखिए जब तक घी गरम होता है मैं आपको बता दो कि क्या करना है ये खस-खस जो है ओवर नाइट भिको है उसके बाद छान के बिलक बारिक बढ़िया जैसे मैंने यहां पर पीसा है और उसके बाद ये खी गरम हुआ और ये खस-खस जल गया ये ये जादा पानी नडालें और इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए इसे लगब बारा फंद्रा मिनिट चलाते रहना आपने ये देखिए अब ये बढ़िया ब्राउन हो गई है तो इसमें डालेंगे दूद्र और दूद्र डालते वक्त एक काम करना है आच को धीमे कर लिया और ये लिजिए आहाहा क्या बात अब इसे पकाएं बढ़िया और ये धीरे धीरे बिलकुल गाड़ा होने लगेगा और तो खसकस है वो भी फूल जाएगी और फिर विलकुल हल्वे का टेक्सचर आजाएगा अब ये देखिए बढ़िया हल्वे की कंसिस्टेंसी पे उस तरफ बढ़ रहा है गाड़ा हो रहा है और आपने चलाते रहना है और इस वक्त इसमें थोड़े से नट्स जो मेरे पास ह एसोर्टेट वो मैं इसमें डाल लेता हूँ ये लिजिए बढ़िया नट्स आहां क्या बात है हल्वा विलकुल बढ़िया गाड़ा मज़ेदार ये लिजिए ये क्या पात है और मिक्स कर ले मज़ेदार क्या बात है ये देखिए मज़ा आ गया बिलकुल ये देखिए ये आपके लिए आज मैंने बना लिया है खसकस का खल्वा क्या पात है और इस पे पोड़े से फ्राइड आमंड्स डाल सकते हैं क्या आप यकीन कर सकते हैं कि क्लास नाइन में पढ़ने वाले सहज ऐसी डिश बना सकते हैं अजी खाना बनाना होना तो उमर और कोई भी क्लास हो वह इंट्रेस्ट होना चाहिए जैसे सहज ने बनाया आपके लिए मैंने आप तक पहुंचा दिया अब ये हर घर में बनेग कि नाम सहज का ही लेना सीक्रेट उनीक ही है